आज का फर्स्ट नंबर प्रश्न है कि कूलम्ब बल होता है केंद्रीय बल, विद्युत बल, ए एवं बी दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। तो ये सौ परसेंट विद्यार्थी को मालूम होगा कि कूलम्ब बल होता है। तो कूलम्ब बल होता है, यह केंद्रीय बल भी होता है और विद्युत बल भी होता है, यानी कि ए और बी दोनों इसका सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न का कमेंट बॉक्स में आंसर दे दिए होंगे। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और ये जो प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि एक स्थिर आवेश उत्पन्न करता है केवल विद्युतीय क्षेत्र, केवल चुंबकीय क्षेत्र, सी है विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दोनों, और डी है इनमें से कोई नहीं। तो जब स्थिर आवेश अगर पूछेगा तो यह केवल विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा। अगर वहीं पूछता कि गतिशील आवेश, अगर वहीं पूछता गतिशील आवेश उत्पन्न करता है तो वह विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दोनों इसका राइट आंसर हो जाता। लेकिन प्रश्न में यहाँ पूछा गया है कि एक स्थिर आवेश उत्पन्न करता है तो यह केवल विद्युत क्षेत्र ही उत्पन्न करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इसका सही आंसर हो जाएगा। और लास्ट में जरूर कमेंट कीजिएगा कि ये सेशन आपको कैसा लगा और 20 प्रश्नों में से आप कितने प्रश्नोत्तर पहले से जानते थे। और आज का थर्ड नंबर प्रश्न है, ये जो प्रश्न है ये केमिस्ट्री में भी पूछा जाता है और फिजिक्स में भी बार बार पूछा जाता है कि एक फैराडे बराबर होता है। फैराड जो मात्रक होता है वह धारिता का मात्रक होता है, याद रखिए धारिता का मात्रक फैराड होता है, जिसे सी से सूचित करते हैं, फैराड को एफ से। तो वहीं पूछा गया है कि एक फैराड बराबर होता है छियानवे हज़ार पाँच सौ एम्पियर, छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलम, छियानवे हज़ार पाँच सौ वोल्ट और छियानवे हज़ार पाँच सौ न्यूटन। उम्मीद करते हैं इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे दिए होंगे। तो एक फैराडे जो बराबर होता है वह छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलम के, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है इसका सही आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। और आज का फोर्थ नंबर प्रश्न है कि विद्युतवाहक बल की बीमा क्या होती है। एम एल स्क्वायर टी के पावर माइनस टू, एम के power minus one, L square T के पावर माइनस टू और डी है सी है एम एल टी के पावर माइनस टू और डी है एम एल स्क्वायर टी के पावर माइनस थ्री ए के पावर माइनस वन। तो उम्मीद करते हैं इसका आंसर आपको मालूम होगा। तो विद्युतवाहक बल की जो बीमीय सूत्र होता है वह एम एल स्क्वायर टी के पावर माइनस थ्री ए के पावर माइनस वन होता है। और विद्युतवाहक बल जो होता है यह सदिश राशि होता है, याद रखिएगा। और यहाँ पे फाइव नंबर प्रश्न है कि फैराडे मात्रक होता है, तो हम पहले ही जान चुके हैं फैराडे किसका मात्रक होता है। तो आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जल्दी से टाइप कर दीजिए। और आवेश का धारिता का, धारा का और डी है प्रतिरोध का। तो फैराडे जो मात्रक होता है वह धारिता का मात्रक होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है इसका राइट आंसर हो जाता। और वहीं अगर आवेश का पूछता, आवेश का मात्रक कूलम होता है और धारा का मात्रक एम्पियर होता है और प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है। और वहीं पूछता है कि प्रतिरोधकता का मात्रक क्या होता है, तो प्रतिरोधकता का मात्रक ओम मीटर हो जाता। यहाँ पे प्रतिरोध है तो ओम इसका राइट आंसर हो जाता। और वहीं फैराड जो मात्रक होता है वह धारिता का मात्रक होता है। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है, ये सभी प्रश्न हमारे बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो इसका पीडीएफ अगर चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो खत्म होने के बाद इसे ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा और डाउनलोड करने के बाद प्रैक्टिस जरूर करते रहिएगा, क्योंकि practice is the key of success. और सिक्स नंबर प्रश्न है कि एक्स किरणों की तरंगदैर्ध्य लगभग कितनी होती है? ए के पावर माइनस बीस एंगस्ट्रॉम, बी के पावर माइनस सॉरी दस के पावर माइनस दस एंगस्ट्रॉम और सी है एक एंगस्ट्रॉम और डी है दस के पावर दस एंगस्ट्रॉम। तो जो एक्स किरणों की तरंग दैर्ध्य होता है वह एक एंगस्ट्रॉम होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर वहीं पूछता कि एक एंगस्ट्रॉम कितने मीटर के बराबर होता है तो वह दस के पावर माइनस दस मीटर के यह बराबर होता है। तो ये नहीं मार दीजिएगा बी में कि ये एंगस्ट्रॉम में दिया है, दिया गया है, लेकिन यहाँ पे पूछा गया है एक एंगस्ट्रॉम का मान, तो एक एंगस्ट्रॉम का मान होता है दस के पावर माइनस दस मीटर, इसका राइट आंसर हो जाता अगर मीटर में दिया रहता तो। इसका ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे सेवन नंबर जो प्रश्न है ये तो सभी को मालूम हो गया होगा कि इसका राइट आंसर क्या है, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर टाइप कर दीजिए। और यहाँ प्रश्न है कि एक पतले प्रिज्म में जिसका अपवर्तनांक म्यू है का न्यूनतम विचलन कोण क्या होता है? One minus mu into A, mu minus one into A, mu plus one into A और सी डी है mu plus one into A square. तो ये क्या होता है, म्यू में से माइनस एक घटाकर ए लिख देते हैं, तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका सही आंसर हो जाएगा। म्यू में से कभी भी एक रख देंगे, अपवर्तनांक के रूप में म्यू रखिए या कोई भी वर्ड इंग्लिश के रख सकते हैं यहाँ पे। तो किसी भी शब्द को अगर रखते हैं तो उसमें से एक घटाकर और इंटू में ए लिख देंगे तो इसका सही आंसर हो जाएगा।
याद रखेगा। और यहाँ प्रश्न है, द्वितीयक तरंगिकाओं की अवधारणा दी थी फ्रेनेल ने, न्यूटन ने, हाइगेंस ने और डी है मैक्सवेल ने। तो द्वितीयक तरंगिकाओं की जो अवधारणा दी थी ये तो मालूम होगा आपको, आप कमेंट बॉक्स में भी इसका आंसर दे दिए होंगे उम्मीद करते हैं। तो द्वितीयक तरंगिकाओं की अवधारणा यह हाइगेंस के द्वारा दिया गया था, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे नाइन प्रश्न है, थोड़ा सा धुंधला दिखाई देगा लेकिन आपको हम सही से बता देंगे कि प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है, वेबर, एम्पियर, ओम, हेनरी। तो उम्मीद करते हैं आपको ये मालूम होगा। वेबर जो होता है चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है वेबर, चुंबकीय फ्लक्स। एम्पियर जो होता है यह धारा का मात्रक होता है, और ओम जो होता है यह प्रतिरोध का मात्रक होता है, और हेनरी जो होता है वह स्व-, स्वप्रेरकत्व का मात्रक हेनरी होता है, या अन्योन्य प्रेरण का भी मात्रक हेनरी होता है। किसी भी दो में से एक जरूर रहेगा, या तो स्व-, स्वप्रेरकत्व रहेगा या तो अन्योन्य प्रेरण रहेगा। तो इसका मात्रक दोनों का सेम ही होता है। हेनरी जिसे बड़े एच से सूचित करते हैं और ओम को इस तरह से सूचित करते हैं, धारा को आई या ए से सूचित करते हैं और वेबर को डब्ल्यू बी से सूचित करते हैं। तो प्रतिरोध का मात्रक जो होता है वह ओम होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है इसका सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देख लेते हैं। और ये जो प्रश्न है काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि एक लौह चुंबकीय पदार्थ की चुंबकशीलता म्यू है, म्यू बड़ा है वन से, म्यू बराबर वन, सी है म्यू जो छोटा है वन से, और डी है म्यू बराबर जीरो। तो जब लोह चुंबकीय पदार्थ कहेगा तो इसकी चुंबकशीलता वह म्यू बड़ा होता है वन से, याद रखेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इसका सही आंसर हो जाएगा। अरे और आइए ग्यारहवां प्रश्न को देख लेते हैं। इससे रिलेटेड भी तीन से चार प्रश्नोत्तर हर साल पूछे जाते हैं इससे रिलेटेड। तो निकिल क्या है? प्रतिचुंबकीय, अनुचुंबकीय, लौह चुंबकीय और डी है इनमें से कोई नहीं। तो आप ऑप्शन देखे होंगे तो आपको मालूम हो गया होगा कि निकिल कौन सा है। तो निकिल जो होता है वह लौह चुंबकीय होता है, और लौह चुंबकीय में कौन-कौन से तत्व आते हैं वो आपको बताते हैं। लौह चुंबकीय में तो लौह चुंबकीय में आता है निकिल, एन आई एफ ई, लोहा और कोबाल्ट। ये तीनों महत्वपूर्ण है, तीनों में से एक आपके बोर्ड एग्जाम में सेम टू सेम रहेगा। और प्रतिचुंबकीय में क्या होगा? प्रतिचुंबकीय में एंटीमनी, बिस्मथ, चांदी, तांबा, जस्ता, ये सभी प्रतिचुंबकीय में हो जाएगा। और अनुचुंबकीय में वही कहेगा तो वह प्लेटिनम, मैग्नीज, ऑस्मियम जैसे पदार्थ ये अनुचुंबकीय में हो जाता है। और लौह चुंबकीय में तो निकिल, लोहा और कोबाल्ट इसका महत्वपूर्ण उदाहरण होता है। तो ऑप्शन नंबर सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये जो प्रश्न है कि प्रकाश फोटॉन की ऊर्जा होती है H nu, H nu upon C, और सी है एच अपॉन न्यू और डी है न्यू अपॉन एच। तो प्रकाश फोटॉन की ऊर्जा जो होती है वह एच न्यू के बराबर होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इसका सही आंसर हो जाएगा। और ये जो प्रश्न है न्यूमेरिकल से ही, तो आपको ऑप्शन देखते ही आप इसका राइट आंसर मार दिए होंगे कि तीन संधारित्र जिनमें प्रत्येक की धारिता सी है और वह श्रेणी क्रम में जुड़े हैं तो उनकी तुल्य धारिता ओनली सी ज्ञात करना है। तो आइए इसे आसानी से ज्ञात करते हैं। और यहाँ पे प्रत्येक की धारिता सी है तो श्रेणी क्रम के लिए जो सूत्र था वन अपन सी डैश बराबर one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. तो यहाँ पे प्रत्येक की धारिता सी है तो यहाँ पे ओनली प्लस करेंगे और यहाँ पे प्लस, ठीक। और ये जो बाटा का जोड़ है इसमें ओनली सी आएगा क्योंकि तीनों का मान सेम है और यहाँ पे तीनों जुड़ जाएगा तो एक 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 और यह तीनों जुड़कर तीन हो जाएगा। तो वन अपन सी बराबर हो जाएगा वन थ्री अपन सी, ठीक। और ये जो वन सी का मान पूछा है तो ये अगर ऊपर जाएगा तो ये भी ऊपर जाएगा, जाहिर सी बात है, तो सी बराबर हो जाएगा सी अपॉन थ्री। तो इस प्रकार से आप ज्ञात कर सकते हैं। तो देखेंगे इस तरह से किस ऑप्शन में है, तो इस यह तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। श्रेणी क्रम के लिए ये हो जाता है सूत्र, ठीक, ये श्रेणी क्रम के लिए होता है। और वहीं जब पूछता समानांतर क्रम के लिए तो वह सी डैश बराबर होता है C one plus C two plus C three. अगर वहीं इस तरह से क्वेश्चन पूछा रहता कि तीन संधारित्र जिन्हें प्रत्येक धारिता सी है और वह समानांतर क्रम में जुड़े हैं तो उनकी तुल्य धारिता क्या होगी, तो उम्मीद करते हैं आपको आंसर मालूम हो गया होगा, क्योंकि तीनों को जोड़ देंगे तो थ्री सी इसका राइट आंसर हो जाता। लेकिन यहाँ पे श्रेणी क्रम में पूछा है तो इसका right answer option number C is the right answer for this question. तो आइए नेक्स्ट प्रश्न को देख लेते हैं। और चौदह नंबर प्रश्न आपके सामने है कि किलो वाट घंटा मात्रक होता है, एक किलो वाट घंटा भी पूछा जाता है या किलो वाट घंटा भी लिखा जाता है। के डब्ल्यू एच शक्ति का, ऊर्जा का, बल आघूर्ण का और डी है इनमें से कोई नहीं। तो शक्ति का जाहिर सी बात है वाट होता है जिसे डब्ल्यू सूचित करते हैं। बल आघूर्ण का मात्रक न्यूटन मीटर होता है और यह जो होता है यह सदिश राशि होता है और इसका जो विमीय सूत्र होता है एम एल स्क्वायर टी के पावर माइनस टू होता है। ये जरूर विमीय सूत्र याद रखिएगा और इसका मात्रक भी याद रखिएगा बल आघूर्ण का, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। और ऊर्जा का मात्रक होता है, ऊर्जा का जूल भी होता है और किलोवाट घंटा भी होता है। तो ऊर्जा का मात्रक ये सबसे बड़ा मात्रक होता है किलोवाट घंटा, याद रखिएगा ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक होता है। तो ऑप्शन नंबर बी के साथ इसका राइट आंसर चला जाएगा। तो चलिए पंद्रह प्रश्न को देख लेते हैं। और ये जो प्रश्न है कि किसी वस्तु का मनुष्य की आंख के रेटीम, रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है काल्पनिक व सीधा, वास्तविक व सीधा, काल्पनिक व उल्टा और डी है वास्तविक व उल्टा। तो जब सबसे पहले प्रतिबिंब जब मानव के नेत्र पर बनता है तो वह वास्तविक व उल्टा बनता है, याद रखिएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और वहीं जब वास्तविक का उल्टा बनेगा उसके बाद जब बाहर फेंकता है पर हमारी प्रतिबिंब जब देखता है बाहर की तरफ तो वह सीधा की तरफ प्रतीत होता है। तो सबसे पहले वास्तविक का उल्टा ही बनता है, याद रखिएगा। और काल्पनिक व सीधा उस समय बनता है जब सहज सूक्ष्मदर्शी में बना प्रतिबिंब काल्पनिक व सीधा होता है। और काल्पनिक व उल्टा जब उस समय बनता है जब खगोलीय दूरदर्शी में अंतिम प्रतिबिंब जब बनता है तब बनता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और ये प्रश्न सोलह नंबर प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है कि संचार तंत्र का भाग कौन सा नहीं है, प्रेषण, संचारण, अभिग्रहण, ऊर्जा। तो पूछा गया संचार तंत्र का भाग नहीं है। तो उम्मीद करते हैं इसका आंसर आपको मालूम होगा। तो ये तीनों है, प्रेषण भी है, संचरण भी है, अभिग्रहण भी है, लेकिन ऊर्जा तो ये तो नहीं है, जाहिर सी बात है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे सत्रहवां प्रश्न भी पूछा गया है जो हम इससे पहले बताए थे कि एक सरल सूक्ष्मदर्शी से बना हुआ प्रतिबिंब होता है। उम्मीद करते हैं आपको आंसर यह मालूम होगा, तो आप कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर दे दिए होंगे। काल्पनिक व सीधा, काल्पनिक और उल्टा, वास्तविक और सीधा और डी है वास्तविक का उल्टा। तो एक सरल सूक्ष्मदर्शी से बना हुआ प्रतिबिंब जो होता है वह काल्पनिक व सीधा होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और काल्पनिक और उल्टा ये खगोलीय दूरदर्शी में बना प्रतिबिंब होता है और वास्तविक का उल्टा ये रेटिना पर बनता है सबसे पहले। और ये जो प्रश्न है अठारह प्रश्न है कि ध्रुव प्रबलता की बीमा क्या होती है, I L, I L square I T और डी है आई स्क्वायर टी स्क्वायर। तो ध्रुव प्रबलता जब कहेगा तो इसका मात्रक हो जाता है, सॉरी इसका बीमा हो जाता है I L और आवेश का मात्रक I T हो जाता है। I T लिखेगा या तो ए टी रहेगा, दोनों में से एक जरूर ऑप्शन में रहेगा। तो ये आवेश का बीमीय सूत्र होता है, याद रखिएगा। और यहाँ पे प्रश्न भी है कि तांबा होता है, तो आप बता चुके होंगे ऑप्शन बॉक्स में कि तांबा क्या होता है, प्रतिचुंबकीय, लौह चुंबकीय और सी है अनुचुंबकीय और डी है इनमें से कोई नहीं। तो तांबा हम बताए थे वह प्रतिचुंबकीय में, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रतिचुंबकीय में और भी है, बिस्मथ हो जाएगा, एंटीमनी हो जाएगा, जस्ता हो जाएगा और चांदी हो जाएगा, और तांबा तो है ही। और अनुचुंबकीय में प्लेटिनम, ऑस्मियम, मैग्नीज, ये अनुचुंबकीय में, लौह चुंबकीय में तीन ही है महत्वपूर्ण, एफ ई, एन आई और सी ओ, लोहा, निकेल, कोबाल्ट। तो चलिए आज का अंतिम प्रश्न को देख लेते हैं। और आवेश का एसआई मात्रक पूछा है, तो ये तो हंड्रेड परसेंट विद्यार्थी को मालूम होगा कि आवेश का मात्रक क्या होता है। आ, तो आवेश का मात्रक कूलम होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। फैराड जो होता है यह धारिता का मात्रक है, वोल्ट होता है विभवांतर या विभव का मात्रक, एम्पियर जो होता है यह धारा का मात्रक होता है। तो दोस्तों इस प्रकार से हम लोग टॉप बीस महत्वपूर्ण क्वेश्चंस की सीरीज को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए जुड़े हों तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसी के साथ अपने सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। तो चलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.